हाय फ्रेंड्स, आज चलिए मैं आपको ले चलती हूँ kolkata की और एक यूनिक जगह पर। नाम है Indian Museum और ये इंडिया का और Asia का सबसे ओल्डेस्ट एंड largestmuseum है और ये वर्ल्ड का भी 9th oldestmuseum है। अगर आप कभी kolkata जाने की प्लानिंग कर रहे हैं या फिर आप घर बैठ बैठ के कहीं घूमना पसंद करते हैं तो वीडियो का अंत तक देखिए। ये जो म्यूजियम देखने का जर्नी है ये इंटरेस्टिंग रहेगा। This museum was founded by the Asiatic Society of Bengal in Kolkata in 1814. पहले इसका नाम था इंपीरियल museum ऑफ कलकत्ता। वो इंडिपेंडेंस की पहले की बात है और उसके बाद तो वो स्थापना कैसे हुई, फिर उसका नाम कैसे चेंज हुआ, फिर डिफरेंट जो गैलरी है वो सब कैसे ऐड होता गया, उसका भी एक स्टोरी है। बहुत सारे नाम है, बहुत सारे लोगों का अवदान है इसमें। पर ये जो म्यूजियम है यहाँ पे बहुत सारे रेयर कलेक्शन है, जैसे कि एंटिक्स है, आर्मर्स है, ऑर्नामेंट्स है, फॉसिल, स्केलेटन, ममीज भी है और बहुत सारे पेंटिंग का भी गैलरी है। अभी पहले जो सेक्शन आ गया है ना, लिखा है देखिए बंगाल पेंटिंग्स। ये पूरा अंदर बहुत सारे काम है, बहुत सारा फेमस आर्टिस्ट का पेंटिंग्स यहाँ पे है। यहाँ पर फोटो खींचना अलाउड है, इसलिए मैंने कुछ फोटो आपके लिए ले लिया था। कैमरे के लिए तो एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ता है, म्यूजियम के लिए टिकट्स है, पर आप सिर्फ बाहर जो एरिया है वहाँ पे फ़ोटो खींच सकते हैं, हर जगह पे फ़ोटो खींचना अलाउड नहीं है। टिकट के बात आई तो मैं पहले इसके चार्जेस के बारे में सारे बता देती हूँ। जो entry ticket है वो सबके लिए है सेवेंटी फाइव रुपीज़ और जो स्टूडेंट है जिनका उम्र पाँच साल से ज़्यादा है, स्कूल स्टूडेंट हो या फिर कॉलेज स्टूडेंट हो, सबके लिए चार्जेस है ट्वेंटी रुपीज़। फोटोग्राफ जो यूज़ करने के लिए जो चार्जेस है, मोबाइल फ़ोन के लिए है fifty rupees, digital S L R camera के लिए है hundred rupees, digital camera with tripod है फाइव थाउजेंड रुपीज़ और small hand held video camera के लिए है टू थाउजेंड रुपीज़। म्यूजियम जाने के लिए सारे के सारे पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन अच्छा है, आप बस में भी जा सकते हैं या फिर आप अगर kolkata मेट्रो में जा रहे हैं तो फिर पार्क स्ट्रीट मेट्रो स्टेशन में उतर के पैदल चल के वहाँ पर जा सकते हैं। म्यूजियम के अंदर है छः section, thirty five galleries of cultural and scientific artefacts, जैसे कि इंडियन आर्ट है, आर्कियोलॉजी है, एंथ्रोपोलॉजी है, जियोलॉजी है, जूलॉजी है एंड इकोनॉमिक बटानी है। अभी ये जो सुंदर सा व्यू आपको दिख रहा है ये है म्यूजियम का इनर व्यू। मतलब बाहर से तो सिर्फ बिल्डिंग जैसा दिखेगा, पर अंदर चले जाएंगे तो ऐसे बीच में खाली है, जैसे कि ग्रासलैंड है और चारों तरफ घर है। और ये जो खिड़कियां जैसे दिख रहा है ना बाहर देखने के लिए, उसके अपोजिट में जो दिख रहा है वो बहुत बड़ा-बड़ा सारे हॉल है जिसमें एक एक गैलरी है। यहाँ पर जितने सारे कलेक्शन है ना, इसमें एक इजिप्टियन ह्यूमन ममी भी था जो चार हज़ार साल पुराना है। और अभी ये जो बहुत सारे इंटरेस्टिंग स्कल्पचर दिख रहे हैं ना, ये इंडियन सेक्शन है। इसमें बहुत सारे सुंदर सी मूर्तियां हैं, बुद्धिस्ट स्तूपर्स है, स्कल्पचर्स है और बहुत सारे स्टोन स्कल्पचर्स है, बहुत सारे जो ब्लैक ग्रेनाइट का स्कल्पचर्स है और जिसका कारीगरी बहुत ही सुंदर है। आप म्यूजियम देखते रहिए, उसके साथ साथ मैं इसके बारे में थोड़ा सा और भी इंफॉर्मेशन आप लोगों को दे देती हूँ। ये जो indianmuseum है वो ओरिजिनेटेड हुआ था एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल से, जो सर विलियम जोन्स ने साल 1784 में शुरुआत किए थे। ये जो म्यूजियम होने की बात है वो 1796 में एशियाटिक सोसाइटी का जो मेंबर है उन लोगों के द्वारा प्रस्तावना दिया गया था। इसके पीछे उद्देश्य ये था कि जो मैनमेड चीज़ है और जो नेचुरल ऑब्जेक्ट है उसको कलेक्ट करके एक जगह पे रखा जा सके और डिस्प्ले किया जा सके, जिसको सब लोग देख पाएंगे। जब कोई कुछ आइडिया करता है उसको अचीव करने में टाइम लगता है, तो वही बात एशियाटिक सोसाइटी के साथ भी हुआ था। उनका आइडिया जब अचीव हो पाया वो जाके 1808 में हुआ, जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उनको अकोमोडेशन दिए म्यूजियम के लिए, जो था चौरंगी पार्क स्ट्रीट एरिया में, जहाँ पर अभी म्यूजियम है। 2 फरवरी 1814 में Nathaniel Wallich, a Danish botanist who had been captured in the siege of Serampore, पर बाद में रिलीज हो गए थे, उन्होंने एशियाटिक सोसाइटी को लिखा कि सिर्फ कुछ चीज़ें नहीं, वहाँ पर एक म्यूजियम फॉर्मेशन किया जाए। उस म्यूजियम को उन्होंने खुद का जो कलेक्शन है वो देने के लिए तैयार थे और जो शुरुआत में जो क्यूरेटर चाहिए था वो उसके लिए भी वॉलंटरीली राजी हो गए थे। काउंसिल वाले राजी हो गए थे और उनको ऑनरारी क्यूरेटर का जो काम था वो दिया था। वालिस ने बहुत कुछ बॉटनिकल स्पेसिमन दिया था म्यूजियम को फ्रॉम हिज पर्सनल कलेक्शन। साल 1840 में गवर्नमेंट ने स्पेशल इंटरेस्ट लिया था जियोलॉजी में एंड मिनरल सोर्सेस रिसोर्सेस में, तो वो सब भी उसके बाद ऐड किया गया था। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो जियोलॉजिकल कलेक्शन था वो museum of economic geology at the Asiatic Society को ट्रांसफ़र किया गया था साल 1856 में। एक फुल फ्लेज म्यूजियम की जो बात है वो ईस्ट इंडिया कंपनी का सिपोई रिवोल्ट के लिए होल्ड करके रखा गया था। फर्स्ट indianmuseum एक्ट जब 1866 में पास हुआ, उसके बाद indianmuseum का जो प्रेजेंट साइट है उसका फाउंडेशन लेड हुआ था 1867 में। 1875 में जो प्रेजेंट बिल्डिंग है चौरंगी रोड में, जिसको अभी जवाहरलाल नेहरू रोड कहा जाता है, उसको डिजाइन किए थे W L Granville in consultation with Sir Thomas Holland. उम्मीद है मेरे साथ आपका ये म्यूजियम टूर अच्छा गया होगा। आपको कैसा लगा है आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, और अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और बहुत सारे लोगों के साथ शेयर कीजिए। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, और सब्सक्राइब बटन के पास जो बेल आइकन है ना उसको भी क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर लीजिए, ताकि मेरे आगे वाले जितने सारे वीडियो हैं ना वो सबका नोटिफिकेशन आपको भी मिल पाएगा।
Thank you for watching the video till end. ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहिए, मेरे वीडियो देखते रहिए, शेयर करते रहिए, कमेंट भी करते रहिए, ताकि मुझे लगेगा कि आप सब देख रहे हैं और कौन-कौन स्टेट या फिर कंट्री से आप देख रहे हैं वो भी लिख के बताइए, ताकि कहाँ-कहाँ तक मेरा वीडियो पहुँच रहा है उसके बारे में मुझे जानकारी मिल पाएगा। मैं थोड़ा सा ज़्यादा और मोटिवेट फील करूँगी और आपके लिए बहुत सारे वीडियो बनाऊंगी, बहुत सारा जगह घुमा के दिखाऊंगी। Thank you for watching the video till end.